जय हिंद दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका फिर से एक नए एजुकेशनल वीडियो में। दोस्तों, आज हम इस वीडियो में tally prime में इनपुट और आउटपुट जो gst हम लोग लगाते हैं, वो gst हम कैसे लगा पाएंगे, आइए हम इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप सीखेंगे। सबसे पहले दोस्तों tally prime को ऑन करने के लिए यहाँ से हम tally prime पे क्लिक करेंगे। अगर आपके स्क्रीन पे tally prime का लोगो दिखाई दे रहा है तो, अगर नहीं दिखाई दे रहा है तो आप स्टार्ट में जाइए और यहाँ पे टाइप कीजिए T A double L Y. जैसे आप टैली लिखिएगा, आपके पास टैली के जितने सारे भी सॉफ्टवेयर्स होंगे वो यहाँ पे प्रोग्राम के रूप में उसके फाइल्स आपको दिखाई देंगे। तो यहाँ से हम tally prime पे क्लिक करेंगे तो ये tally prime मेरा ओपन हो जाएगा। थोड़ा सा टाइम लगेगा और आपके कंप्यूटर स्क्रीन पे tally prime ओपन हो जाएंगे। ये दोस्तों tally prime कुछ इस इंटरफेस में खुलेगा। हमें अभी सीखने के लिए एजुकेशनल मोड का ही यूज़ करना है, तो हम एजुकेशनल मोड पे क्लिक करेंगे। इसके लिए कोई पैसे नहीं लगते हैं आपके, बिल्कुल ये फ्री ऑफ कॉस्ट है। एस्केप बटन को क्लिक करेंगे और यहाँ से क्रिएट ऑप्शन में जाएंगे, फिर इंटर बटन को प्रेस करेंगे। इंटर को प्रेस करेंगे तो यहाँ पे कंपनी क्रिएशन करने के लिए एक छोटा सा फॉर्म खुलेगा। इस फॉर्म को पढ़ करके आप कंपनी आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। जैसे पहले आपसे कंपनी का नाम पूछ रहा है तो कंपनी का नाम हम कुछ भी रख लेते हैं, जैसे डब्ल्यू वाई पी रख लेते हैं, इंटर कर लेते हैं। Address A B C enter कर लेते हैं। स्टेट हम यहाँ से बिहार सेलेक्ट कर लेते हैं, कंट्री इंडिया और पिन कोड नंबर चौरासी इकतीस पच्चीस। इंटर करने के बाद mobile number, telephone number, fax, email, website, ये जनरल इन्फॉर्मेशन है, इसे आप डाल लेंगे। उसके बाद book from beginning financial year एक चार तेईस और फ्रॉम बिगिनिंग दोनों सेम रहेगा। Basic currency symbol Indian rupees ये बाय डिफ़ॉल्ट आपका आ जाएगा और इसे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। जैसे दोस्तों एक्सेप्ट कीजिएगा वैसे ही कंपनी क्रिएटेड सक्सेसफुली का एक मैसेज आएगा और यहाँ पे आपको कुछ फीचर्स इनेबल करने के लिए बोला जाएगा जो आप अपने बिजनेस के नीड के हिसाब से कर सकते हैं। तो मुझे परचेज और सेल्स की एंट्री करनी है जिसमें इनपुट सी जी एस टी और output C G S T S G S T के बारे में बात करनी है। तो ये वर्क करने के लिए मुझे और सब फीचर्स को यस नो करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट हम इंटर करके आगे बढ़ेंगे। उसके बाद एक ऑप्शन आपको राइट हैंड साइड में टैक्सेशन के यहाँ पे दिखेगा जहाँ पे लिखा होगा enable goods and service tax, जिसे हम gst के नाम से जानते हैं। ये ऑप्शन को आपको यस करना है। उसके बाद स्टेट ऑटोमेटिक बाय डिफ़ॉल्ट आपका ले लेगा और यहाँ से gst नंबर आपको टाइप कर लेना है। फिर इंटर करके आपको फाइनली एक्सेप्ट कर लेना है। फिर एक बार और इंटर करेंगे और इसे फाइनल हम एक्सेप्ट कर लेंगे। अब दोस्तों ये डाटा आपका एक्सेप्ट हो जाता है, कंपनी आपकी बन जाती है। अब इसमें आप आसानी से परचेज और सेल्स की एंट्री कर सकते हैं और साथ में इनपुट और आउटपुट gst का भी इस्तेमाल कर पाएंगे। इसके लिए आपको करना क्या होगा, जाना होगा वाउचर ऑप्शन में। कभी भी ट्रांजैक्शन करते हैं तो ट्रांजैक्शन करने के बाद कंपनी जब आपकी बनी हुई होती है तो आपको वाउचर में जाकर के क्लिक करना है। वाउचर में क्लिक करने के बाद पेमेंट खोलना, परचेज खोलना होता है। तो परचेज खोलने के लिए हमें यहाँ से परचेज पे क्लिक करना होगा। परचेज पे क्लिक करने के बाद दोस्तों परचेज का इंटरफेस आपका खुल जाएगा जिसमें सप्लायर्स नंबर पूछा जाएगा।
तो हम एक डाल लेते हैं, आज का डेट डाल लेते हैं। पार्टी नेम में हम पार्टी का नाम कैसे डालते हैं, क्योंकि पार्टी का नाम मुझे पता नहीं है। अगर आपको पार्टी का नाम पता है, अगर डालना चाहते हैं तो क्रिएट बटन पे जाकर के आप यहाँ पे नाम का बॉक्स खुल जाएगा, नाम में नाम लिख सकते हैं। लेकिन दोस्तों हम यहाँ फिलहाल कैश ही रखते हैं, तो हम पार्टी नेम में कैश रखते हुए इंटर करके आगे बढ़ लेते हैं। फिर इंटर करेंगे, उसके बाद लेजर यहाँ पे सेल्स का डालना होता है। ये दोस्तों या सॉरी परचेज का, क्योंकि परचेज कर रहे हैं तो परचेज कर समय यहाँ पे परचेज लेजर पूछा जाएगा। तो क्रिएट ऑप्शन पे अगर आप क्लिक करते हैं तो इसी तरह का इंटरफेस आएगा जैसे लेजर क्रिएशन का ही। तो यहाँ पे परचेज का लेजर बनता है। परचेज का लेजर अंडर जो जाएगा वो अंडर परचेज अकाउंट में जाएगा, इंटर करेंगे। लेकिन इंटर करने के बाद कुछ काम नीचे बढ़ जाता है, जैसे type of ledger not applicable डालना है, gst को अप्लीकेबल करना है, डिटेल्स को यहाँ से यस करना है, डिस्क्रिप्शन में आपको गुड्स लिखना है। फिर इंटर करने के बाद एच एस एन कोड को टाइप करना है, नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में परचेज टैक्सेबल को सेलेक्ट करना है। फिर इंटर करने के बाद इंटीग्रेटेड टैक्स में अगर आप मान लिया जाए बारह परसेंट टैक्स पे काम कर रहे हैं तो बारह परसेंट टैक्स जिसमें सेंट्रल छः, स्टेट छः और केस जीरो। टाइप और सप्लाई में गुड्स को लेना है और इसको एक्सेप्ट कर लेना है। तो परचेज का लेजर आपका कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद नेम ऑफ प्रोडक्ट पूछेगा, तो अल्ट और सी बटन प्रेस करना और यहीं पे प्रोडक्ट का नाम लिखना है। जैसे फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे एक प्रोडक्ट बना लेते हैं एल यू एक्स लॉक्स, एक साबुन का नाम। अंडर प्राइमरी कैटेगरी भी हम नॉट अप्लीकेबल डालेंगे और यूनिट्स में हम क्रिएट बटन पे क्लिक करके एक यूनिट डालेंगे पी सी एस के नाम से। इंटर करेंगे, पूरा नाम पी आई सी होगा और इंटर करने के बाद यूनिक कोड पूछा जाएगा जिसमें हम पी सी एस को सेलेक्ट करेंगे। फिर इंटर करेंगे, नंबर ऑफ डेसिमल पहले जीरो रहेगा और इसे हम इंटर करके एक्सेप्ट कर लेंगे। अब दोस्तों यहाँ से एक्सेप्ट करने के बाद राइट हैंड साइड में जाइएगा तो यहाँ पे टैक्सेशन का ऑप्शन पूछेगा, gst को अप्लीकेबल करना है, डिटेल्स को यस करना है। यस करने के बाद डिस्क्रिप्शन में आपको फिर से गुड्स लिखना है, एच एस एन कोड जो था वही सेम टाइप कर लेना है, कैलकुलेशन टाइप में ऑन वैल्यू लिखना है, टैक्सेबिलिटी यहाँ से टैक्सेबल रखना है और यहाँ से इंटीग्रेटेड टैक्स अगर आप बारह परसेंट पे काम कर रहे हैं तो बारह परसेंट, जिसमें सेंट्रल छः, स्टेट छः और केस जीरो परसेंट। टाइप और सप्लाई में गुड्स रखते हुए इसे भी एक्सेप्ट कर लेना है। लॉक्स का क्वांटिटी हम एक हज़ार पीस रखते हैं, एक का प्राइस दस रुपया रखते हैं तो दस हज़ार का आइटम हो जाता है। एक बार इंटर करेंगे और परचेज में हम इनपुट सी जी एस टी और इनपुट S G S T charge करेंगे। तो अल्ट सी करेंगे और बनाएंगे input C G S T, input C G S T enter करेंगे। अंडर जाएगा ड्यूटीज एंड टैक्सेज में। इंटर करने के बाद टाइप पूछेगा तो यहाँ से gst ले लीजिएगा, यहाँ से सी है तो सेंट्रल। परसेंटेज अगर आप बारह परसेंट पे काम कर रहे हैं तो सिक्स परसेंट हो जाएगा। राउंडिंग मेथड में नॉर्मल राउंडिंग या नॉट अप्लीकेबल दोनों डाल सकते हैं, डाउनवर्ड भी डाल सकते हैं, अपवर्ड भी डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम नॉट अप्लीकेबल डाल लेते हैं और इसे हम एक्सेप्ट कर लेते हैं। ऑटोमेटिक टैक्स कर जाएगा। फिर अल्ट सी करते हैं और फिर बनाते हैं हम इनपुट एस जी एस टी।
दोस्तों ये सेम ड्यूटीज एंड टैक्सेज में जाएगा। यहाँ से gst एस है तो स्टेट को सेलेक्ट करेंगे, परसेंटेज सिक्स है, नॉट अप्लीकेबल, राउंडिंग मेथड को रखते हुए हम एक्सेप्ट करेंगे। इंटर करने के बाद नरेशन में लिख लेंगे B E I N G purchase और हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। तो ये परचेज का ट्रांजैक्शन आपका सक्सेसफुली हो जाता है। अगर आपको सेल्स करना होता है तो सेम काम एफ एट प्रेस करेंगे हम, यहाँ शॉर्टकट की में सेल्स खुलेगा। पार्टी नेम हम कैश ही डाल करके इंटर करके आगे बढ़ते हैं। लेज़र हम यहाँ से सेल्स का डालेंगे तो बना लेते हैं सेल्स का लेज़र, अंडर जाएगा सेल्स अकाउंट में और type of ledger not applicable, GST applicable, details yes, description पूछेगा तो गुड्स, एचएसएन नंबर जो कोड है वो, नेचर ट्रांजैक्शन में सेल्स टैक्सेबल, परसेंटेज बारह जिसमें सेंट्रल छः, स्टेट छः, cash zero, type of supply में गुड्स रखते हुए हम इसे एक्सेप्ट कर लेंगे। नेम ऑफ आइटम ऑलरेडी बना हुआ है, लॉक्स का हम पाँच सौ पीस सोल्ड कर रहे हैं, पंद्रह के रेट से कर रहे हैं तो ये अमाउंट आ जाएगा। एक बार इंटर करके अल्ट सी करना है और बनाना है output, output C G S T under तो ड्यूटीज एंड टैक्सेस में ही जाएगा। इंटर करेंगे यहाँ से gst, सी है तो central percentage six, rounding method not applicable, accept. फिर एक बार इंटर करने के बाद अल्ट सी और output S G S T, duties and taxes, GST और एस है तो यहाँ से state tax percentage six, rounding method not applicable और इंटर। तो दोस्तों ये आउटपुट सी और आउटपुट एस gst यहाँ पे टैक्स कट गया है और आपके मेन अमाउंट में भी ऐड हो गया। इंटर करने के बाद नरेशन लिखेंगे B E I N G being sold और एक्सेप्ट कर लेंगे। तो दोस्तों इस तरह से परचेज और सेल्स का अगर आप ट्रांजैक्शन कर रहे हैं, एंट्री करने हैं और इनपुट gst और आउटपुट gst पे वर्क करना है तो आप आसानी से कर पाएंगे। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो एक लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, आपका दिन शुभ हो।